Hello guys, welcome to this channel pro creators. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको फाइव प्रो Tricks बताने वाला हूं जिन्हें यूज़ करने के बाद आपका YouTube channel 100% ग्रो करेगा। तो दोस्तों उन Tricks को बताने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि मैंने इस चैनल को इसीलिए ओपन किया है, जैसे मैंने इसका नेम रखा है pro creators. तो दोस्तों आपको बनाने वाले हैं हम YouTube पर पूरे प्रोफेशनल। तो दोस्तों अगर आप YouTube पर ग्रो करना चाहते हैं और ऐसी इंफॉर्मेशन को लेते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अभी सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को हिट कर लो, ताकि जब भी आगे वीडियोस अपलोड हों तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आइए अभी ज़्यादा टाइम ना लेते हुए कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं और एक एक पॉइंट को सीखते हैं कि कौन सी वो फाइव प्रो Tricks हैं जिन्हें यूज करने के बाद आपका चैनल बिल्कुल ग्रो करने वाला है। दोस्तों आइए अब सबसे पहले पॉइंट के बारे में बात करते हैं जिसका नेम यहाँ पर आता है वीडियो टैगिंग। तो दोस्तों आपने पहले भी बहुत सारी वीडियोस देखी होगी जिनमें आपको बताया जाता है कि अगर आप टैगिंग अच्छे तरीके से कर दोगे तो आपकी वीडियो ज़्यादा प्रमोट होगी। तो किस तरीके से होगी थोड़ा सा डिटेल में बताता हूं, तो आइए स्टार्ट करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, अपने YouTube स्टूडियो को ओपन कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद मैं जाता हूं यहाँ पर कंटेंट पर और अपनी किसी भी वीडियो को मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर करता हूँ, चलो इग्नो एडमिशंस, इसको ओपन कर लेते हैं, ठीक है। ये मेरा सेकंड चैनल है जो मैंने इससे पहले बनाया था, Technical Channel. तो अगर आप इसे सब्सक्राइब करना चाहते हैं, इसका लिंक भी यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाइए, इसमें भी आपको बहुत सारी अलग सी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी, ठीक है। तो इसे भी आप जरूर एक बार विजिट करना। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर टैगिंग का क्या मतलब है। टैगिंग का मतलब क्या है कि आप YouTube को बता रहे हो कि आपकी वीडियो कौन-कौन से टॉपिक के साथ रिलेटेड है, ठीक है। तो अगर आपने ये चीज़ बताने में आप कामयाब हो गए तो आपकी वीडियो 100% ग्रो करेगी। तो कैसे करनी है टैगिंग, आइए उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए जैसे ये मैंने वीडियो बनाई थी इग्नो एडमिशंस, तो इग्नो एक यहाँ पर यूनिवर्सिटी है जिस पर मैंने एक वीडियो बनाई थी कि यहाँ पर एग्जाम आप अभी फिल कर सकते हैं, मतलब कि एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो मैंने टैग्स दिए हैं इसी के रिलेटेड दिए हैं। तो आपको टैग्स कैसे देने हैं, सबसे पहले देखिए आपको क्या करना है, जो आप डिस्क्रिप्शन लिखोगे, ठीक है, उसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको पांच छह उससे रिलेटेड कीवर्ड्स लिख देने हैं। जैसे यहाँ पर टॉपिक है इग्नो एडमिशन रजिस्ट्रेशन, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, फर्स्ट लिख दिया इग्नो एग्जाम अपडेट, उसके बाद इग्नो एडमिशन 2022, इग्नो रजिस्ट्रेशन और इग्नो एडमिशन प्रोसेस 2022। तो इस तरीके से मान लीजिए कि आप वीडियो बना रहे हो how to grow on YouTube, ठीक है। तो आपको नीचे टैग्स डालने हैं grow on YouTube, how to grow fast on YouTube, how to tag the video. जो मतलब आपकी वीडियो में कुछ पांच छह चीजें होंगी ना, वो आपको फर्स्ट यहाँ पर डालने हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप डालोगे तो आपकी वीडियो आपके लिए मतलब ज़्यादा वो ग्रो कर पाएगी, ठीक है। तो अगर आप देखना चाहते हैं लाइव इसकी एग्जांपल तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, लेकिन अभी आगे चलते हैं, ठीक है। ये एक बेसिक पॉइंट हो गया, टाइटल अच्छे तरीके से सेट करना है उसके बारे में आगे बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए उसके बाद आप यहाँ पर इस तरीके से भी डाल सकते हैं। आपको यहाँ पर अगर आपने क्या किया, यहाँ पर वो पांच छह चीज़ें डाल दी, उसके बाद आपने कोई लिंक डाल दिए, Social Media Links डाल दिया, उसके बाद आपने यहाँ पर लिखना है Your Queries, ठीक है। इस तरीके से लिखने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर टैगिंग कैसे देंगे, आपने क्या करना है, दोबारा अपने YouTube को ओपन करना है। तो जैसे मान लीजिए अब आपने क्या करना है, आपने वीडियो बनाई थी how to grow on YouTube, ठीक है। तो मैं अभी यहाँ पर लिखने वाला हूँ how to grow on YouTube. तो देखिए यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ये कीवर्ड्स आ गए। तो यहाँ से आप इन्हें कैसे ले सकते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पर क्लिक करना है रिपोर्ट सर्च प्रेडिक्शंस, उसके बाद इन सभी को यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद आपको करना है कंट्रोल सी, ठीक है। कंट्रोल सी करने के बाद मैं आपको नोटपैड पे दिखाता हूँ। तो आपको यहाँ पर पहले नोटपैड पे जाकर इसे कंट्रोल पेस्ट कर लेना है, ठीक है। और यहाँ से फिर आपको देखना है कि कौन-कौन से कीवर्ड आपके लिए सही होंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ से उन्हें जितने भी आपके होंगे आपको नीचे यहाँ पर पेस्ट करते जाना है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको नई नई यहाँ पर सर्चेस करनी है, थोड़ी सी क्रिएटिविटी डालनी पड़ेगी कि किस किस तरीके से आपके YouTube पर टॉपिक को सर्च करते होंगे लोग, ठीक है। तो आपको ऑडियंस बनकर ये काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो जब आप ऐसे कर लेंगे तो उसके बाद आप यहाँ पर डाल सकते हो Your Queries में, लेकिन ध्यान रहे बहुत ज़्यादा टैक्स नहीं डालने हैं, कुछ लिमिटेड डालना है, ठीक है। तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, आपको ज़्यादा पता चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बात आती है हैशटैग्स की, आपको ये भी ज़रूर डालने हैं। तो वो किस तरीके से, जैसे मैंने डाला हुआ है हैशटैग इग्नो, ठीक है। तो आपको लाइव एग्जांपल बताता हूँ। अगर आप हैशटैग डालेंगे उसके बाद आप देखिए यहाँ पर लिखता हूँ इग्नो, तो देखिए यहाँ पर इसका क्या मतलब है, 52 के वीडियोस, मतलब कि जो पहले लोगों ने टैगिंग की हुई है इसमें 52 के, मतलब कि 52,000 वीडियोस इसी टॉपिक पर हैं और उनमें से मेरी वीडियो भी जाकर वहां पर फिट हो जाएगी अगर मैंने उसको टैगिंग दे दी तो, ठीक है। तो ये वाला टैग हो गया। उसके बाद एट द रेट वाला, तो आप किसी चैनल को टैगिंग दे सकते हैं, जैसे एट द रेट लिखा और उसके बाद मैं यहाँ पर लिखता हूँ अगर Knowledge Entertainers, देखिए मैंने जैसे लिखा Knowledge Entertainers तो यहाँ पर मेरे चैनल का नेम आ गया। तो इस तरीके से आप किसी भी चैनल को यहाँ पर टैग कर सकते हैं, वो कोई बड़ा चैनल भी हो सकता है, छोटा चैनल भी हो सकता है, लेकिन आपको अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर टैगिंग देनी है, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद आपको टैग्स डालने हैं यहाँ पर नीचे, ठीक है। तो यहाँ पर भी बिल्कुल उसी तरीके से YouTube पर जाइए, यहाँ पर सर्च कीजिए रिपोर्ट सर्च प्रेडिक्शन, आपको अच्छे अच्छे टैग्स ढूंढने हैं और यहाँ पर टैगिंग को लगाते जाना है, ठीक है। तो अभी इतना ही पॉइंट को कवर करूंगा, ठीक है, लेकिन आने वाले दिनों में इसी चैनल पर आपको डिटेल में बताऊंगा एक एक टैग के बारे में, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट कौन सा था, आपको वीडियो की टैगिंग अच्छे तरीके से आनी चाहिए। जितना मैं फास्ट बता सका हूं मैंने बताया है, क्लियर किया है, बाकी आपकी थोड़ी सी आपको मेहनत करनी पड़ेगी इसे सीखने के लिए और नेक्स्ट वीडियो आ जाएगी इस पर, इसलिए टेंशन लेने वाली भी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट ये हो गया। अब हम बात करते हैं सेकंड पॉइंट के बारे में। तो दोस्तों जो सेकंड पॉइंट हमारे सामने आता है वो आता है मेक सिमिलर वीडियोस। तो दोस्तों क्या मैंने कहा मेक सिमिलर वीडियोस, लेकिन अब आप कहोगे कि अगर आप एक जैसी वीडियोस बनाओगे तो आपको रीयूज कंटेंट ना आ जाए। हाँ बिल्कुल ऐसा होता है, लेकिन आपको वही चीज को बार बार नहीं बनाते जाना है। आपको क्या करना है, यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए आपने क्या किया, आपकी अगर वीडियो जो थी वो आप, जैसे मैं आपको लाइव एग्जांपल दिखाता हूँ इसकी, मैं अपने चैनल पर चले जाता हूँ, ठीक है। मैं इस पर चला गया और इसके बाद देखिए जो मेरी यहाँ पर पॉपुलर वीडियो इससे पहले थी वो थी हिंदी टाइपिंग सॉफ्टवेयर फ्री, और उसके बाद है five free websites to learn typing. तो जैसे अब मुझे पता चल गया कि मेरे चैनल पर यहाँ पर टाइपिंग की वीडियोस ज़्यादा चल रही हैं, तो मैंने उसके बाद एक वीडियो अपलोड की टाइपिंग मास्टर 11 फ्री डाउनलोड। तो उस पर आप फोर मंथ में व्यूज़ देखिए 80K के करीब अभी व्यूज़ उसके होने वाले हैं और आने वाले एक मंथ में शायद ये वन लाख क्रॉस कर जाएंगे, ठीक है।
तो इस तरीके से दोस्तों सिमिलर वीडियो का क्या मतलब है कि आपको उससे मिलते जुलते टॉपिक्स को उठा लेना है। जैसे अगर आपकी मान लो कि वीडियो चल गई कि इंस्टाग्राम की ये वाली अपडेट, तो आपकी वो वीडियो क्रॉस कर गई काफ़ी व्यूज़, तो आप उससे रिलेटेड बनाने स्टार्ट कर दो, ठीक है। तो ये कहाँ से पता चलता है, तो वो भी मैं आपको आगे बताता रहूंगा। यूट्यूब स्टूडियो एनालिटिक्स, उस पर एक पूरी वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, उसमें आपको क्लैरिटी मिलेगी। लेकिन अभी के लिए ये बताता हूं कि आपको अगर लगे कि आपकी एक वीडियो से आपको ज़्यादा ट्रैफिक आ रही है, उससे मिलती जुलती पाँच दस वीडियोस बिना सोचे समझे डाल दो, वही नहीं डालनी है, मतलब पूरा प्रॉपर वही गाइड नहीं, उससे मिलते जुलते कुछ टॉपिक्स, ठीक है, उनको डाल दो तो आपका चैनल ग्रो कर ही जाएगा, ठीक है। ये बहुत अच्छी ट्रिक है, करके देखना और उसके बाद कहना कि काम करी या फिर नहीं करी, ठीक है। तो ये टू पॉइंट्स हो गए। अब बात करते हैं थर्ड पॉइंट के बारे में। दोस्तों थर्ड चीज जो यहाँ पर हमारे सामने आती है वो आती है चैनल कीवर्ड्स। पहले तो हमने वीडियो टैगिंग की, अब हम चैनल कीवर्ड्स क्या चीज होती है, जैसे आपने वीडियो की टैगिंग की है बिल्कुल उसी तरीके से आपके चैनल के कीवर्ड्स एक टैग की तरह काम करते हैं आपके चैनल के लिए, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर फिर से चले जाना है यूट्यूब स्टूडियो, उसके बाद आपको यहाँ पर जाना है नीचे सेटिंग्स पर, ठीक है। तो जैसे आप सेटिंग्स पर जाएंगे उसके बाद आपको जाना है चैनल पर, और उसके बाद देखिए यहाँ पर कीवर्ड्स, यहाँ पर कुछ कीवर्ड्स आप देख रहे होंगे, तो आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर अपने चैनल से मिलते जुलते, जैसे कि अगर आपका टेक का चैनल हो तो आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर टेक डिजिटल या फिर डिजिटल टेक, अगर आपका चैनल Knowledge Entertainers है उसको डाल दो Knowledge Entertainers, Entertainers नॉलेज या फिर यूट्यूब टेक। तो मतलब आपके चैनल से मिलते जुलते आपने यहाँ पर कीवर्ड्स डालने हैं, ठीक है। जिससे क्या होगा, जब भी उस टॉपिक पर सर्चेज होंगी, जैसे आपने कई बार देखा होगा लोग सर्च करते हैं टेक वीडियोस, तो वहां पर आपकी वीडियो रैंक कर जाएगी अगर आपने यहाँ पर अच्छे तरीके से टैगिंग की होगी। और आप और कई के चैनल जैसे वो आपकी नीच वाले हो, मतलब कि अगर आप यूट्यूब की टिप्स देते हो, अगर वही चैनल आपके नीच के और भी बने हो, आप उनके चैनल के नेम भी यहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है। ये मेरी ट्रिक है, आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों थर्ड पॉइंट क्या है, आपको अपने चैनल के कीवर्ड्स भी यहाँ पर डाल कर रखने हैं, इससे भी आपको अच्छी खासी हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। ये चीज क्लियर हो गई। अब बात करते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में। तो दोस्तों जो फोर्थ पॉइंट हमारे सामने आता है वो आता है चैनल ब्रांडिंग, ठीक है। तो ब्रांडिंग क्या चीज है, सबसे पहले क्लियर करता हूं। ब्रांडिंग जैसे आपने देखा होगा कई बार आप किसी दुकान पर जाते हो तो सबसे पहले आप उसका इंफ्रास्ट्रक्चर देखते हो, बाहर से बोर्ड देखते हो, ठीक है। तो अगर वो बोर्ड अच्छा हो तो आपको लगता है कि हाँ यार यहाँ पर ये चीज़ें मिल रही हैं, आपको पता चल जाता है ग्रोसरी स्टोर है या मेडिसिन स्टोर है, ठीक है। अगर वो लगा ही ना हो तो कैसे पता चलेगा कौन सा स्टोर है। इसी तरीके से आपका यूट्यूब चैनल है, तो यूट्यूब चैनल जैसे मैं अभी अपने चैनल पर गया, your channel किया, ठीक है, और उसके बाद मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर एक बैनर लगा हुआ है, उसके बाद प्रोफाइल पिक्चर है, उसके बाद अबाउट सेक्शन में जाओ तो यहाँ पर मैंने डिटेल में बताया हुआ है कि मेरा चैनल क्या क्या यहाँ पर मैं दे रहा हूँ अपने चैनल पर, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको कैसे एक सीरियल ऑर्डर में करनी है वो आपको फिर से जाना है यूट्यूब स्टूडियो, यूट्यूब स्टूडियो को मैंने कर लिया ओपन, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा कस्टमाइजेशन लेफ्ट हैंड साइड में, तो आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे इस पर हमने क्लिक किया उसके बाद देखिए यहाँ पर सारे ये ब्रांडिंग के लेआउट के ऑप्शन है। यहाँ पर आपने चैनल ट्रेलर डालना है, तो चैनल ट्रेलर क्या है मैं आपको यहाँ से क्लियर करता हूँ। देखिए जैसे हम यहाँ पर अपने चैनल पर चले गए और उसके बाद देखिए जो यहाँ पर फर्स्ट वीडियो आपको दिखाई दे रही है ये है चैनल ट्रेलर। मतलब कि कोई अगर आपके चैनल पर पहली बार आ रहा है जिसने सब्सक्राइब नहीं किया उसको कौन सी वीडियो दिखानी है, यहाँ से एडिट कर सकते हैं चेंज वीडियो कर कर, ठीक है। और उसके बाद जो रिटर्निंग सब्सक्राइबर, मतलब पहले है आपका सब्सक्राइब किया लेकिन वो दोबारा आपके चैनल पर आया, उससे कौन सी दिखाई देनी है, ठीक है। ये दोनों मैंने यहाँ पर लगाई हुई हैं, ठीक है। उसके बाद आपको कैसे फीचर सेक्शन अगर आपको लगाना चाहें, जैसे देखिए मैंने यहाँ पर लगाया हुआ है मेरा व्लॉग्स चैनल, उसके बाद, ठीक है। तो उसके बाद आपको यहाँ पर आप कौन सी प्लेलिस्ट दिखाना चाहते हैं, मैंने दिखाई है अपलोड्स, पॉपुलर अपलोड्स, देन उसके बाद जो मैंने प्लेलिस्ट क्रिएट की होंगी वो, ठीक है। तो इस तरीके से अच्छा है, अगर आप करना चाहें तो ऐसे ही कर सकते हैं। बाकी अगर आपकी कोई क्रिएशन है तो वैसे कर लो, लेकिन मैंने क्या किया हुआ है, पहले अपलोड्स को रखा, उसके बाद पॉपुलर अपलोड्स, देन मेरी जो प्लेलिस्ट है वो वाली हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने किया हुआ है, ठीक है। तो ये एक ऑप्शन हो गया। उसके बाद ब्रांडिंग, ब्रांडिंग में हम चले जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर गया और आपको यहाँ पर अपनी प्रोफाइल पिक्चर लगाना है, उसके बाद यहाँ पर बैनर इमेज, उसके बाद वीडियो वाटरमार्क, वो आपको इन फ्यूचर वीडियोस में कवर करूंगा। बेसिक इन्फो, यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, अपने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं चैनल का, और यहाँ पर नीचे चैनल का यूआरएल तो है ही, लिंक्स कोई डालना चाहें इंस्टा, फेसबुक या फिर और कोई लिंक, तो वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों अगर सब कुछ आप कर लोगे तो आपका देखिए बैनर होगा, उसके बाद ट्रेलर होगा, उसके बाद यहाँ पर क्या मतलब होगा कि आपने एक प्रोफेशनल तरीके से, जैसे चैनल का नाम है प्रो, मैं आपको प्रो बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप प्रोफेशनल तरीके से अपने चैनल को दिखने वाला बना दोगे, जिससे कि आपके चैनल पर अगर कोई आएगा तो उसे आपका चैनल एक ब्रांड की तरह दिखाई देगा, तो उससे आपको सब्सक्राइबर्स ज़्यादा मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो ये भी है एक प्रो टेक टिप जो आपको YouTube में काम आएगी, ठीक है। तो अब बात करते हैं लास्ट एंड फिफ्थ ट्रिक के बारे में, तो आइए उसके बारे में देखते हैं। तो दोस्तों जो फिफ्थ पॉइंट हमारे सामने आता है वो आता है टाइटल, डिस्क्रिप्शन एंड थंबनेल, ठीक है। तो ये बहुत ही मेन चीज़ है। तो ये कैसे मेन है, तो मैं देखिए आपको यहाँ पर हम फिर से चलते हैं YouTube स्टूडियो। तो जब भी मैं कहीं टाइटल डालता हूँ ना अपनी किसी वीडियो का, तो वो मैं कैसे डालता हूँ मैं आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले मैं देखता हूँ मेरा कौन सा टॉपिक है, उसके बाद मैं YouTube पर उसे करता हूँ सर्च। जैसे मान लीजिए अभी स्वयं पर वीडियो डालनी है तो मैंने इस पर ओके किया। उसके बाद मैं देखता हूँ कि कौन कौन से टाइटल यहाँ पर डाले हुए हैं। तो देखिए यहाँ पर वीडियो रैंक कर रही है मेरी, ठीक है। तो आपको ये देखना है कि कौन कौन सी वीडियो के कैसे टाइटल्स हैं, फिर उनको सेम नहीं डालना है आपको अपने यहाँ पर, उनको आपने डालना है थोड़ा सा उसको घुमाकर, मतलब कि वही लगने चाहिए लेकिन अच्छा जो आपका टाइटल अच्छा लगे उस तरीके से आपको वहां पर उसे डालना है, ठीक है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन तो मैंने आपको बता ही दिया है कैसे आपको सेट करना था, वो पहले हमारी बात होगी, ठीक है। उसके बाद थंबनेल, तो दोस्तों आपका जो थंबनेल है ना वो आई कैची होना चाहिए, मतलब कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने बहुत ज़्यादा रश डाल दिया अपनी इमेज में जिससे पता ही नहीं चल रहा है कि आपकी वीडियो में है क्या, और ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि आपने बस एक वर्ड लिख दिया जिससे क्लैरिटी नहीं मिल रही। मतलब कि आपको बिल्कुल एक तरीके में जाकर अपने यहाँ पर थंबनेल को बनाना है जिससे कि देखने वाले को एक क्लिक में पता चले कि इस वीडियो में यह होने वाला है। लेकिन ये अगर आप बिगिनर हो तो अभी स्टार्टिंग में नहीं ऐसा हो पाएगा, धीरे धीरे जैसे आप एडिटिंग को सीखते जाएंगे, यूट्यूब के algorithm को सीखते जाएंगे, तो आपको ये चीज़ पता चल जाएगी कि कैसे थंबनेल से यहाँ पर जल्दी आप ग्रो कर पाते हो। और आने वाले टाइम में इस चैनल पर आपको सभी कुछ मिलेगा, YouTube algorithm, कैसे थंबनेल्स को बनाना है, कैसे वीडियो एडिट करनी है, कैसे टैगिंग करनी है, सारी चीज़ें बताऊंगा। अभी फर्स्ट वीडियो है चैनल की तो सब्सक्राइब कर लो, ठीक है।
तो ये थे दोस्तों वो फाइव प्रो टिप्स जो मैंने थोड़े टाइम में कवर करने की कोशिश की है, लेकिन वन बाय वन अभी वीडियोस आएंगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपके लिए पॉइंट्स बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। अगर आप ये नहीं कर रहे हो तो आज से करना स्टार्ट कर दो, आपका YouTube चैनल भी ग्रो करेगा, ठीक है। और इस चैनल का मोटिव यही है कि सभी को बनाना है YouTube के प्रोफेशनल्स, जितने भी हमारे साथ इस चैनल में जुड़े हुए होंगे। तो दोस्तों कैसी लगी है वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अगर अच्छी लगी हो, और सब्सक्राइब करना तो भूलना ही मत, ठीक है दोस्तों। तो ये थी हमारी फर्स्ट वीडियो और फाइव टिप्स। तो जल्दी मिलते रहेंगे और भी ऐसी वीडियोस के साथ। तो तब तक के लिए thank you so much to all.